Hello good evening everyone, मैं Dr. Swati Sharma English Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? और आज प्रैक्टिस सेशन आपका फोर है और इससे पहले मैंने दो फोर्टी फोर्टी के कहा था कि एक पूरा पेपर करवाऊंगी। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ P Y Qs on literary terms, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं लिटरेरी टर्म के, जिस तरीके से देखें किस तरीके के आए हैं। और ये आ, मैं तो अभी फोर्टी करवा रही हूँ, जिससे कि आप लोग जो है किस तरीके के क्वेश्चंस आए हैं। देखो बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस इसमें नहीं आए हुए हैं, हाँ, लेकिन जिन्होंने तैयारी कर रखी है उनके लिए तो कोई भी चीज़ का लेवल कुछ खास नहीं है, लेकिन जो तैयारी अभी करना चाह रहे हैं, नहीं करनी शुरू करी है, तो भैया अभी भी समय है, कर लो, ठीक है। और मैं आप लोगों को यहाँ पर सबसे पहले ये बता दूँ कि भाई हमारा एक ये बैच जो है ये मैंने अभी बनाया है और ये एक नया बैच है जिसमें आपके सभी चीज़ें आपको वीडियो बैच है UPTGT का। इसमें आपको सारा मटेरियल जो है वो बाय कुरियर या बाय पोस्ट जो है हार्ड कॉपी मटेरियल मिलेगा, और यानी कि जितने भी नोट्स हैं, राइटर्स हैं, हिस्ट्री है, लिटरेरी टर्म्स हैं, क्वेश्चंस हैं, सब कुछ जो है आपको सब कुछ आपको जो है वो हार्ड कॉपी फॉर्म में मिलेगा। इसमें है क्या क्या, राइटर्स हैं, हिस्ट्री है, लिटरेरी टर्म्स हैं, ग्रामर है, सब कुछ है। आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है। अगर अभी भी आपने तैयारी शुरू नहीं करी है तो भी आप बहुत आराम से कर सकते हैं, क्योंकि इस तरीके की चीज़ें लगी हुई हैं, आप आराम से कर सकते हैं। तो those who have been preparing for UPTGT और ख़ुद से कर रहे हैं तो कोई बात नहीं है, अगर हमारे साथ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। दूसरी चीज़, ये UPTGT की बात थी, आप ये है D triple S B. अभी भी आपके पास समय है, बैच वीडियो बैच है ये, क्यों? क्योंकि भाई इतना सिलेबस है, इतना सिलेबस है, और अब उसको कंप्लीट करना, उसमें बहुत सारी चीज़ें जोड़ना, बहुत बहुत एक किसे कहना चाहिए ना कि ये एक हरक्यूलियन टास्क था, लेकिन आ, उस हरक्यूलियन टास्क को लगभग जो है मैंने इसको हरक्यूलियन टास्क को पूरा कर दिया है। तो भाई अगर आप डी ट्रिपल एस बी की तैयारी करो, देखो भाई पेपर इसका भी अभी नहीं है, हाल फिलहाल नहीं है, दो तीन महीने आपके पास आराम से हैं, तीन महीने मान के चलो आराम से हैं, और तीन महीने में तो कोई भी बढ़िया तैयारी कर सकता है। क्यों? आपके पास मटीरियल है ना, तो आपको सिर्फ पढ़ते ही तो जाना है, पढ़ते ही जाना है। तो आप डी ट्रिपल एस बी का है, वीडियो बैच है, और सारा मटीरियल आपको घर पर मिलेगा कि आपको सिर्फ पढ़ना है। अगर आप एग्ज़ाम निकालना, देखो भाई फर्स्ट पेपर का तो मैं नहीं कहती कि मैं करवाती हूँ, लेकिन ये सेकेंड पेपर के लिए आप लोगों को आ, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। और भाई आप अपनी तो पास से कर रहे हो तो वेल एंड गुड है भाई, हम बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये वाकई में एक हरक्यूलियन टास्क है, इसको पूरा कराना, इसमें बहुत सारी चीज़ें जोड़ना करना, तो वो सारी चीज़ें इसकी पेन्स मैंने लिए हैं। तो आपको करना क्या है, आपको English Sutraa के ऐप पर आना है, और English SUTRAA का ऐप डाउनलोड करना है, स्टोर में जाके देखना है। इसके अलावा दो जो लोग UPTGT की तैयारी अच्छे से कर चुके हैं उनके लिए हमारा जो है वो एक बैच है, that is exclusive practice batch, जो प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं। उसको प्रैक्टिस खरीदिए, प्रैक्टिस करिए, और वो भी बहुत बढ़िया बैच है जो those who want to practice. तो उसमें लगभग 50 के करीब टेस्ट पेपर्स हैं जो पूरा मैंने एक्सप्लेन करा है। अभी मैं कुछ दिनों में DSSSB की भी एक ऑनलाइन जो है टेस्ट सीरीज लॉन्च करूंगी। अभी तो नहीं, कुछ दिन रुक कर करूंगी, DSSSB की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज करूंगी। तो वो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज रहेगी जिसमें हम टेस्ट पेपर्स जो है वो डालेंगे, और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो है वो रहेगी जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे, नए टेस्ट भी होंगे, सब कुछ आपको उसमें भी मिलेगा। तो उसमें आ, भाई देखो, मेरे द्वारा एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज होगी। आप तैयारी जो कर चुके हैं वो वो वो, वो उसको दीजिएगा। वो मेरी ही बनाई हुई टेस्ट सीरीज होगी, किसी से ली हुई टेस्ट सीरीज नहीं होगी। मैं खुद ही उसको डिज़ाइन करूँगी, खुद ही डिज़ाइन नहीं करूँगी, खुद बनाऊँगी उसको। तो UPTGT के लिए टेस्ट सीरीज है, और DSSSB की अभी बस आ, मैं सोच रही हूँ कि आज ट्यूसडे है तो मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे को हो सकता है उसे लॉन्च करूँ, ठीक है। तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं। और तो आज हैं previous year questions on literary terms. ये देखिए आपके ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं Literary terms पे। देखिए अब टीजीटी 2005 का है, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और ये पहला क्वेश्चन रहा आपकी स्क्रीन पे। देखिए, the heroic couplet generally is in A iambic dimeter, iambic trimeter, iambic pentameter या आयम्बिक टेट्रामीटर। तो भाई हीरोइक कपलेट इतना तो मुझे पता है, आप सभी को मालूम ही होगा। हीरोइक कपलेट का मतलब होता है एक two line stanza, two line stanza. चूंकि ये एपिक में यूज होता था तो इसके साथ हीरोइक जुड़ गया। हर लाइन में 10 सिलेबस, तो पेंटामीटर हो गया। एपिक के साथ यूज होता था तो हीरोइक जुड़ गया, तो क्या हो गया दैट हीरोइक कपलेट, और ये हो गया आयम्बिक पेंटामीटर, यानी कि 10 syllables in unstressed stressed form. Myth comes from Greek mythos, signifying imagination, children's stories, story or plot, true or invented, characters from the past. देखिए भाई, मैं इतनी देर इसलिए रुकती हूँ कि जिससे कि आप क्वेश्चन का जवाब दे पाए, तो मैं इधर बैठ जाती हूँ और आप जो है क्वेश्चन का जवाब दीजिए। मिथ किसे कहते हैं? मिथ किसे कहते हैं? और मिथ जो है That is a story और प्लॉट, एक स्टोरीज और प्लॉट ट्रूथ और इन्वेंटेड। एक जैसे कहते हैं ना मिथक भी बोला जाता है, मिथ जो होता है, पौराणिक कथाएं जो होती हैं और बहुत सारे लोग उन पे यकीन करते हैं मगर ज़रूरी नहीं है वो एग्जिस्ट करती हैं। तो इसका आंसर है C, a story, a plot, true और invented. Now the next question is pathetic fallacy is a phrase invented by Shakespeare, Ruskin, Oliver Goldsmith या कार्लाइन। पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पैथेटिक फैलेसी कहते किसे हैं। देखो जी, पैथेटिक फैलेसी जो कहा जाता है वो जब हम नेचर के ऑब्जेक्ट्स को ह्यूमन एट्रीब्यूट्स दे देते हैं, जैसे डांसिंग फ्लावर्स, तो वो पैथेटिक फैलेसी होता है। तो पैथेटिक फैलेसी जो है वो टर्म किसके द्वारा दिया गया था? जॉन रस्किन के द्वारा दिया गया था। This term was given by John Ruskin. ठीक है जी। Question number four, heroic drama was a form mainly specific to. सबसे पहले हीरोइक ड्रामा एंग्लो सैक्सन का है, रोमांटिक का है, रेस्टोरेशन का, एलिजाबेथन का। फटाफट दिमाग में आना चाहिए, फटाफट। हमारे मेरे जो स्टूडेंट जवाब देते हैं ना, कई बार तो मुझे इतनी हंसी भी आती है, मैं क्वेश्चन अभी बीच में ही होता है मेरा, वो जवाब दे देते हैं। जैसे आज मैं एक क्वेश्चन पूछ रही थी, हॉरेस से संबंधित क्वेश्चन था, तो मैंने कल पढ़ाया था, तो मैंने ऐसे ही पूछा कि आ, कि आ, बस यहीं पे थे कि इन हु हैज़ गिवन, और आगे बोल रहा हॉरेस हॉरेस। मैंने कहा अभी तो मैंने ये भी नहीं पूछा कि मैं बताना क्या चाह रही हूँ। मैं पूछना चाहती थी कि भाई who has propounded the theory of carpe diem, और वो हॉरेस हॉरेस, मैम हमें पता है आप यही पूछोगी। तो ये जो है कई बार जो है वो एक्साइटेड हो जाते हैं। जैसे मतलब कई जैसे अभी एक क्वेश्चन मैं पूछ रही थी कि इन विच प्ले जो है Oedipus complex, in which of the Shakespeare play do we find Oedipus complex. अरे मैम हम अभी यही क्वेश्चन सोच रहे थे। तो जैसे मैंने कहा ना कि भाई क्वेश्चन पढ़िए और फटाफट जवाब देने से क्या होता है कि हाँ सोच समझ के जवाब देना चाहिए, क्योंकि ये तो पेन पेपर मोड का पेपर है, मगर फिर भी जल्दी करने से एक ये रहता है कि आप मतलब जैसे आपने देखा आपका जो फोकस है वो सीधा अगर आंसर पे जा रहा है तो हाँ आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। तो heroic drama was a form mainly specific to restoration period. Heroic drama जो आया था, हीरोइक ट्रेजेडीज जैसे कहते हैं, जैसे ड्राइडन का है ऑल फॉर लव, जिसमें हीरो या हीरोइन अपने आ, विश्वास के लिए मर जाते थे, उसे हीरोइक ड्रामा कहते हैं। और ये 1660 और इसे जो है हीरोइक ड्रामा कहा जाता है। ड्राइडन इसके मेन प्रोपोनेंट माने जाते हैं। One of the following is an epistolary novel, कौन सा है? पेमिला, Gil Blas, the Houses of the Seven Gables या मोल फ्लैंडर्स। तो इनमें से कौन सा एक एपिस्टलरी नॉवल है? देखिए नॉवल जो है, नॉवल वैसे तो बहुत टाइम से लिखा जाता है मगर उसको नॉवल वर्ड नहीं, उसको नॉवल के फॉर्म में नहीं लाया गया था। तो नॉवल जो है वो अभी के एटीन सेंचुरी से शुरू हुआ इंग्लैंड में लिखा जाना। तो नॉवल में ना एपिस्टलरी फॉर्म जो था, एपिस्टलरी का लेटर के फॉर्म में लिखा जाना, and that is a Pamela और वर्चू रिवॉर्डेड। पन क्या है? पन, पन का मतलब क्या होता है? Pun, opposite word, a play on words, funny word, identical words. Pun का मतलब क्या होता है? शब्दों पर खेलना। जैसे कि आ, आ, क्या था वो क्वेश्चन, वो लाइन जो थी कि an ambassador is a person who lies abroad. An ambassador is a person who lies abroad. तो इसका लाइज जो वर्ड है ना, इसमें पन है, क्योंकि प्ले ऑन वर्ड्स है, एक है रहना और एक है झूठ बोलना। तो पन का मतलब होता है a play on words, so that is B, a play on words. And now the next question is vers libre क्या होता है? Colophon, close form, rhyme form या ओपन फॉर्म। वर्स लिब्रे का मतलब हो गया मुक्त, जिसमें ना कोई मीटर होता है ना कोई राइम स्कीम होती है, तो ये ओपन फॉर्म होता है, फ्री वर्स। फ्री वर्स का ही दूसरा नाम वर्स लिब्रे है। The originator and name of decon, देखो भाई ये भी टीजीटी में पूछा गया है। Jacques Derrida, Friedrich Nietzsche, Martin Heidegger या सिगमंड फ्रायड। डीकंस्ट्रक्शन के जो ओरिजिनेटर है वो है Jacques Derrida, that is Jacques Derrida. The regular ode is a close imitation of Petrarch, Shelley, Taylor, Pindar. तो देखो भाई रेगुलर ओड, ओड क्या होता है? ओड सबसे पहले होता है किसी को संबोधित करते हैं, एड्रेस करते हैं किसी को। एड्रेस जो ओड होता है वो हमेशा डिग्निफाइड होता है। ओड कभी भी किसी ट्रिवियल थीम पे नहीं लिखा जाता। तो रेगुलर ओड का मतलब होता है जिसमें स्ट्रॉफ, एंटी स्ट्रॉफ एंड ईपोड हो, स्ट्रॉफ हो, एंटी स्ट्रॉफ हो और ईपोड हो। जो इरेगुलर ओड्स होते हैं ना, वो ना तो वो पिंडार को फॉलो करते हैं ना होरेशियन ओड्स को फॉलो करते हैं, वो इरेगुलर होते हैं। मीटर भी उसमें इरेगुलर होता है। तो जो रेगुलर ओड, ओड होते हैं क्लोज इमिटेशन होते हैं पिंडार के, पिंडारिक ओड्स के। Novella is a word from India, France, Italy, none of these. भैया देखो नोवेला, शॉर्ट स्टोरी। नोवेला जो होता है वो टर्म कहाँ से लिया गया है? That is from Italy. Now the next question is, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए। Poetic justice for the term coined by. Poetic justice जो टर्म है वो किसके द्वारा कॉइन की गई है? सबसे पहले पोइटिक जस्टिस का मतलब जो होता है वो ये है कि <clears throat> अच्छे के साथ अच्छा और बुरे के साथ बुरा। तो ये जो लिया गया है आ, ये एक वर्क है the tragedies of the last ages considered. वहां से मतलब उसमें एक एसे है the tragedies of the last ages concerned, the tragedies of the last ages का। पोएटिक जस्टिस का मतलब होता है अच्छे के साथ अच्छा और बुरे के साथ एंड में जिस जो जैसा बिहेव करे उसके साथ वैसा ही हो। तो पोएटिक जस्टिस जो टर्म है वो ली गई है राइमर के द्वारा और ये एक एसे में है, that is the tragedies of the last age concerned. Informal essay is also known as, informal essay किस क्या कहते हैं? Funny, scholarly, familiar, impersonal. Informal essay से आप समझते क्या हो? जिसमें जो राइटर है वो अपने व्यूज बताता है। जैसे अगर आप देखो, अगर आपने चार्ल्स लैम्ब के एसेज पढ़े हो तो उनके एसेज इनफॉर्मल एसेज होते हैं। उनके पढ़ के ना कई बार ऐसे वो amalgamation of humour and pathos होता है, तो आपको उनको पढ़कर भी ऐसा लगेगा जैसे ना ये uh, जैसे uh, हमारी कहानी कह रहे हो। तो वो जो इनफॉर्मल एसेज होते हैं वो क्या होते हैं, या तो पर्सनल एसेज या फेमिलियर एसेज। तो इसका आंसर है दैट इज फेमिलियर एसेज। ठीक है जी। एपिक क्या होता है? What is epic? A story of a battle, a long narrative poem on a serious subject, a dramatic monologue, a dramatic monologue है दो बार dramatic, a story of a long narrative poem, एक लंबी पोएम जो एक बैटल पर आधारित हो, जैसे होमर की इलियड है, ओडिसी है, ये जो है एपिक्स हैं। एक्ट क्या होता है? What is an act? A major division in the action of a play, an acting category, chapter of a play, acting by actors. देखिए जी, लंबी पोएम का जो डिवीजन होता है उसे कैंटो कहते हैं, नॉवल का जो डिवीजन होता है उसे चैप्टर कहते हैं, और जो प्ले का डिवीजन होता है ना उसे एक्ट कहते हैं। तो ये है, और एक्ट का जो डिवीजन होता है उसे सीन कहते हैं। तो major division in the action of a play. Sonnet is a poem of, देखो टीजीटी 2009 का क्वेश्चन है। सोनेट जो पोएम है दैट इज ऑफ 14 लाइंस। ठीक है जी, Petrarchan sonnets, Shakespearean sonnets, Miltonic sonnets, Curtal sonnets GM Hopkins द्वारा। Elegy began to be so called because, देखो भाई इसका थोड़ा सा डाइसी है answer. It was written in the elegiac measure, it was a poem of sorrow, it was written by writers of elegies, some expert critics named it so. देखो एलिजी जो है उसे एलिजी इसलिए कहा जाता है क्योंकि it's a poem of sorrow, मगर एक और भी रीजन है कि वो एलिजी एक मेजर में लिखी जाती थी। तो लेकिन इसका जो आंसर माना है वो that is it was a poem of sorrow.
The novel is, देखो फिर ये क्वेश्चन है। अब नॉवल के बारे में मैं आपको सबसे पहले बताऊं, novel is one of the earliest forms of writing, one of the latest forms of writing, one of the discarded forms of writing, none of these. पहली बात, नॉवेल्स जो हैं वो बहुत पहले से लिखे जा रहे हैं, जैसे आप the life of Jack Wilton, Unfortunate Traveller, या जो चौसर का ट्रॉयलस एंड क्रेसिडा उसे साइकोलॉजिकल नॉवल कहा जाता है, तो इस हिसाब से ये अर्लीस्ट फॉर्म होनी चाहिए। लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊं कि भाई देखो 18वीं सेंचुरी में नॉवल को शेप मिली, नॉवल को नाम दिया गया, नॉवल जैसे गोथिक नॉवल आए या एपिस्टलरी नॉवेल्स आए, तो उनको जो पहचान मिली और जो नाम मिला ना वो 18वीं से, इसीलिए वो लेटेस्ट फॉर्म्स ऑफ राइटिंग में आएगा। That is one of the latest forms of writing है। इसका ये भी गलत नहीं है कि अर्लीस्ट फॉर्म्स ऑफ राइटिंग है, लेकिन अगर प्रिसाइजली वही पूछें तो आ, ये मतलब डाइसी हो जाते हैं वाले questions. A dramatic monologue is a short play, a poem, a novel, a prose story. देखो जो ड्रामेटिक मोनोलॉग्स होते हैं वो क्या होते हैं? रॉबर्ट ब्राउनिंग बहुत फेमस हैं अपने ड्रामेटिक मोनोलॉग के लिए। तो जो ड्रामेटिक मोनोलॉग होते हैं ना वो पोएम होती है जिसमें एक हीरो होता है, एक कैरेक्टर होता है, वो मोनोलॉग बोलता है, ड्रामा वाली क्वालिटीज होती हैं। तो a dramatic monologue is a poem. What do we call a piece of writing that's an imitation of an action that is serious and complete? Comedy, tragicomedy, tragedy, none of these. देखो जी, पीस ऑफ राइटिंग, ये एरिस्टोटल ने अपनी पोएटिक्स में डेफिनेशन दी है किसकी? ट्रेजेडी की। एक ट्रेजेडी जो होती है serious in action, serious complete in action and has certain magnitude. तो ये किसकी डेफिनेशन है? ट्रेजेडी की, जिसका फंक्शन है, जिसका जो फोरमोस्ट फंक्शन है दैट इज कैथार्सिस। अल्यूजन क्या है? A synonym of reference, a synonym of poetry, an indicator or passing reference to some event, person, place or art. Allusion का मतलब होता है एक पासिंग रेफरेंस देना। एक पासिंग रेफरेंस को हम क्या कहते हैं? अल्यूजन जो है वो कहा जाता है। यानी कि जब हम किसी वर्क को, किसी किसी कैरेक्टर को या किसी वर्क को हम अल्यूड करते हैं, जैसे कि अगर कोई व्यक्ति डिसीजन लेने में बहुत देर लगा रहा हो तो तुम हैमलेट हो क्या, तो दैट्स अल्यूजन, पासिंग रेफरेंस देना, तो दैट इज कॉल्ड अल्यूजन। तो ये है एन इनडायरेक्ट और passing reference. Answer is C. What is what is a ballad? It's a short epic, it's a song sung by ballet dancers, a folk song, Is a short novel. Ballad का मतलब होता है कि बैलेड जो होता है ना वो सिंगर्स के द्वारा एक कहानी सुनाई जाती है और वो गाना गाना गाने के फॉर्म में कहानी सुनाई जाती है, साथ के साथ वो डांस भी करते हैं। तो ये सारे आपके पीवाईक्यूज हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ये मत सोचिएगा कि अरे यार ये क्वेश्चन तो जो है बहुत आसान है, ये भाई ये क्वेश्चंस इस तरीके के प्रीवियस ईयर से आ रहे हैं, लेकिन आप लोगों को प्रीवियस ईयर्स के साथ साथ नए भी तैयार करने चाहिए। जैसे अगर क्लिफ हैंगर आज तक नहीं पूछा गया है तो अब पूछा जा सकता ना, डीकंस्ट्रक्शन भी तो पूछा है, तो आपको तैयारी उसके हिसाब से करनी है। तो ये है, that is answer is C, is a folk song और orally transmitted poem dealing with a popular story. अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन आया, डिनूमे इज रिलेटेड टू। डिनूमे क्या होता है जी? देखो डिनूमे का मतलब होता है रेजोल्यूशन, यानी कि जब सारी चीज जो है, प्लॉट जो है वो सुलझ जाता है। तो डिनूमे जो है वो किससे रिलेटेड है? That is related to a play, जब चीजें सुलझ जाती हैं। Question number 23, an eclogue is a long poem, a short poem, a pastoral या अ शॉर्ट डायलॉग। एक्लॉग, देखो ये दो वर्ड से अगर एक्लॉग, लॉग मीन्स होता है डायलॉग, ठीक है, पेस्टोरल डायलॉग, डायलॉग या शॉर्ट पोएम्स बाय जो है जिसमें पोएट जो है वो शेफर्ड के रूप में डायलॉग की फॉर्म में पोएम्स होती हैं, they are called eclogues. Pastoral poems होती हैं in the form of dialogues, तो that is a pastoral. To use another person's thoughts writings as one of his own is called. ये 2010 का क्वेश्चन है। इसके आरोप अक्सर जो है वो किस पे लगते थे? विलियम शेक्सपियर जी पे लगते थे, जो ग्रीन ने उनके बारे में भी कहा भी था कि आ, उनको आ, जो है जैक ऑफ ऑल ट्रेड जो है ना, तो इसमें आ, जो उनके बारे में कहा जाता है कि साहित्यिक चोरी जो है वो कर करते थे, आ, जो है आ, क्या था, जोहानस फैक्टोटम जो है उनको बोला गया था, तो वही हुआ तो जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स को बोला था जोहानस फैक्टोटम। तो आ, इनके ऊपर आरोप लगते रहते हैं साहित्यिक चोरी के। तो ये इसे क्या कहते हैं? दैट इज प्लेगियरिज्म, साहित्यिक चोरी, plagiarism. A sudden and ridiculous descent from the exalted to the commonplace and ordinary, especially when a writer striving for the noble or pathetic achieves the ludicrous, is best expressed by the term. पहले से समझते हैं कि अचानक से एक्शन जो है उठता और फट से गिर जाता है, तो उसे क्या कहता है कि भाई वो एंटी क्लाइमेक्स या बेथोज है। तो जैसे आ, जैसे हमने बोला कि a soldier fights for glory and a shilling, तो ये एक्शन उठा फट से गिर गया। तो कि आ, और जैसे ये जो टर्म है बिथोज, जैसे आप रेप ऑफ द लॉक पढ़ें तो उसमें जो है पोप ने एक बिथोज जो है बहुत अच्छा सा यूज़ किया गया है कि some maiden will break, will lose her virginity और अ चाइनीज वॉज, ठीक है। तो कहाँ वर्जिनिटी और एकदम से एक्शन जो है वो फॉल किया, तो ये बेथोज होता है जब एक्शन उठता है और गिर जाता है। तो answer is B. The phrase objective correlative has been coined by, भाई बात यह है कि इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो सही ऑप्शन तो दे ही नहीं रखा। देखो ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का मतलब होता है कि when whatever is happening in the play you and जो ऑडियंस फील द सेम है ना, ऑडियंस उस हीरो के साथ वैसा ही फील करती। तो ये जो फ्रेज है ना ये कॉइन किया गया था वॉशिंगटन एल्स्टन के द्वारा। इस फ्रेज को पॉपुलर किया है T S Eliot Hamlet and his problems में। तो ये इस फ्रेज को कॉइन नहीं करा है उन्होंने, ही that is just used by T S Eliot. लेकिन क्वेश्चन इसी तरीके का आया था तो हम कुछ कर नहीं सकते। Let's go then, you and I, when the evening is spread out against the sky like a patient etherized upon a table. This, these lines have been written in. ये लाइंस जो हैं love song of J Alfred Prufrock, T S Eliot की लाइंस हैं। और इसमें बेसिकली इंटीरियर मोनोलोग है ये। उस जब टी एस इलियट ने ये मॉडर्न एज के राइटर हैं तो उनके जो वर्क्स हैं उसमें हम इंटीरियर मोनोलोग देखते हैं। तो ये लिखा गया है फ्री वर्ड्स में, वर्स लिब्रे या फ्री वर्ड्स में ये लिखा गया। It is written in free verse. Allusion हो गया था, इसको छोड़ते हैं। Catharsis related to tragedy, related to comedy, related to sonneteering, related to farce. Catharsis जो मैंने अभी आपको बताया था, अल्टीमेट पर्पस है किसका? ट्रेजेडी का। It's it's an ultimate purpose of tragedy, purgation of feelings, relaxed होना। कोरस क्या होता है? Is a band of writing inks, is a group of singers in drama, group of beautiful actresses, group of DJ dancer. देखिए कोरस जो होता है वो एक व्यक्ति भी हो सकता है। ग्रीक ट्रेजेडीज में कोरस को जरूर इंट्रोड्यूस किया जाता था जो आकर बताता था कि what is going to happen next. और कोरस जो होते थे वो group of singers in drama, chorus group of singers in drama. Comic relief, जैसे आपने मकबेथ पढ़ा होगा तो उसमें जो मकबेथ में आ, जो गेट नॉकिंग का सीन है, ठीक है, तो जिसे पोर्टर सीन कहा जाता है, वो कॉमिक रिलीफ देता है। तो कॉमिक रिलीफ मतलब ट्रेजेडी देख, और ये सिर्फ शेक्सपियर ने अपनी ट्रेजेडीज में इसको यूज़ करा है, मतलब ये जो ट्रेजेडी का एज ओल्ड कॉन्सेप्ट है उसमें ये कहीं नहीं है। तो इसमें comic relief, the interval in the play, a hilarious comedy, a short humorous episode, interrupting a tragedy, the effect of catharsis. कि जब जैसे ग्रेव डिगिंग सीन है हैमलेट में, पोर्टर सीन है मकबेथ में, जिसमें ट्रेजेडी देखते देखते थोड़े समय के लिए लोगों को एक रिलीफ दिया जाता है, तो उसे कहते हैं a short humorous episode interrupting a tragedy. अब the next question is morality plays were produced in the 15th and 16th century, produced in the 17th century, produced in the 18th century, produced in the 19th century. सबसे पहले आपको पता है कि ड्रामा ना लिटर्जी से आया है, यानी कि चर्च से। लोगों को चर्च की तरफ आकर्षित करने के लिए मिरेकल और मिस्ट्री और मोरालिटी प्लेज किए जाने लगे। मोरालिटी प्लेज में क्या होता था कि वर्चूज और वाइसेस को पर्सोनिफाई करके दिखाया जाता था। और मोरालिटी प्लेज कब आए हैं? Produced in the 15th and 16th century. The answer is A. तो इसका आंसर है आपका A, produced in the 15th and 16th centuries. Who of the following poets belongs to the fleshly school of poetry? Fleshly school of poetry या जैसे कहते हैं प्री रेफेलाइट ब्रदरहुड को ही रॉबर्ट बुकानन ने नाम दिया था फ्लेशली स्कूल ऑफ पोएट्री। तो ये वो पोएट्स थे जो रैफल से पहले के वर्क को इसमें लाना चाहते थे। Raphael who was an Italian painter, तो उनके वर्क से पहले के वर्क को लाना चाहते थे और they wanted to break all the conventions. तो इनके ऊपर आरोप लगा था कि ये बहुत ज़्यादा वल्गर हैं, तो इनको ये नाम दिया गया था फ्लेशली स्कूल ऑफ पोइट्री। और इसका जो लीडर बताया गया था वो डी जी रोजेटी को बताया गया। डी जी रोजेटी जिनकी बहुत ही फेमस जो है वो पोयम है blessed damsel. Bucolic refers to, bucolic जो है वो किसे कहते हैं? Praise of wine, pastoral poetry, imitated pope, imitated words. देखिए भाई, ब्यूकॉलिक जो कहा जाता है ना, पेस्टोरल पोइट्री को कहा जाता है। इट इज पेस्टोरल पोइट्री को ब्यूकॉलिक कहते हैं। The answer is B, the poets who wrote pastoral poetry. The answer is B. तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतने ही बहुत हैं, बाकी इसे पूरा करवाऊंगी मैं। तो that's all for today and मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Bye bye.